ओके, अब देखो realme वालों की तरफ से अभी भाई उनका 10 सीरीज भाई लॉन्च हुआ अभी हाल में ही। अब यार ऐसे में यार जो उनका यार realme 10 Pro Plus 5G वाला वेरिएंट है, इस फोन के बारे में अभी यार बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि भाई इस फोन में आपको भाई पच्चीस हजार के अंदर एक कर्व डिस्प्ले मिलता है और यहाँ पे 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है और इस फोन में आपको 67 वाट की भाई चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। और इतना ही नहीं भाई, इस फोन में आपको भाई एंड्रॉइड 13 देखने को मिलता है, तो यहाँ पे हमें 14 और 15 का अपडेट मिलने वाला है। इसके वजह से भाई इस फोन के बारे में अभी यार मार्केट में बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, बहुत सारे लोग भाई लेना चाहते हैं और उनको एक क्लियर रिव्यू वीडियो नहीं मिल पा रही है कि उनको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, क्या उसमें डिसएडवांटेज है क्या एडवांटेज है, वही सब चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो आप लोग समझ लो आज मैं आपको क्लियर क्लियर बताने वाला हूं कि ये जो realme का 10 Pro Plus 5G है इसको आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यार मैं इसको ना पिछले भाई 15-20 दिनों से लगातार यूज कर रहा हूं भाई, मेरा प्राइमरी फोन बना के यहाँ मैं लगातार यूज कर रहा हूं इस फोन का। तो अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं और आपको एक क्लियर सजेशन भी देने वाले हैं कि आपको भाई पच्चीस हज़ार के अंदर ये फोन लेना चाहिए, वर्थ it है कि नहीं है, सारा कुछ बात करते हैं एक एक करके हम लोग इस वीडियो में। चलो आपका ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं, बात करते हैं इस फोन के बारे में। अब देखो और सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं भाई इसके स्पेक्स से। अब देखो अगर आपको भाई इसमें स्पेक्स देखना कि इस फोन में क्या क्या आपको देखने को मिलता है, तो यार वो चीज आप लोग अपने डिस्प्ले पे अभी देख सकते हो, आपको अभी दिख रहा होगा भाई इस फोन का जो स्पेक्स है। अब देखो यार मैं आपको स्पेक्स दिखा के भाई आपको नहीं बोलूंगा भाई आप लोग ये फोन ले लो, इसमें ये ये स्पेक्स देखने को मिलता है। काफी रियल ओपिनियन के साथ आपको बताने वाला हूँ कि भाई अगर आपके जगह पे मैं होता तो मैं क्या ये फोन लेता नहीं लेता, और लेता तो क्यों लेता, वो सब कुछ अपना एक्सपीरियंस पर्सनली शेयर करने वाला हूं। तो यार वीडियो में ना काफी ज्यादा मजा आने वाला है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली चीज के बारे में जो कि यार मैं इस फोन को लेता। अब देखो अगर आपको भाई एक ऐसा फोन चाहिए जिसमें आपको भाई डिस्प्ले क्वालिटी जो है वो मस्त चाहिए। अब देखो यहाँ पे one twenty hertz AMOLED curve display देखने को मिलती है, जो कि भाई काफी अमेजिंग बात हो जाती है। वो भी भाई ये फोन आता है भाई पच्चीस हजार के अंदर, अगर आप लोग कार्ड वगैरह डिस्काउंट लगाते हो तो। तो आप लोग समझ लो भाई पच्चीस हजार के अंदर भाई अगर पर्सनली मैं होता तो मैं भाई कर्व डिस्प्ले जरूर प्रेफर करता। वैसे यार ये फोन ना एच डी आर भी सपोर्ट करता है यूट्यूब पर, अगर आप लोग यूट्यूब पे एच डी आर कॉन्टेंट वगैरह देखोगे तो ये फोन सपोर्ट करेगा, जो कि भाई डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी भाई एकदम मस्त है। तो यार ये मेरा फर्स्ट पॉइंट था आपके लिए। अब देखो पर्सनली अगर मैं होता तो भाई मैं ये फोन ले लेता बेसिकली अगर कर्व डिस्प्ले की बात करूं, क्योंकि मुझे ना कर्व डिस्प्ले भाई बहुत ज्यादा पसंद है, क्योंकि भाई जो कर्व डिस्प्ले होती है भाई ये जो फ्लैगशिप लेवल फोन आते हैं चालीस पचास हजार के बजट में उसमें होता है, लेकिन ये पच्चीस हजार के बजट में आपको कर्व डिस्प्ले वाला फोन मिल रहा है जो कि काफी सही आपको भाई एक्सपीरियंस देगा। तो मैं तो भाई जरूर बाय करता।
अब बात करते हैं दूसरे नंबर के बारे में। अब देखो इस फोन में आपको भाई एंड्रॉइड 13 बेस्ड फोन मिलता है। अब देखो ये भाई आउट ऑफ बॉक्स भाई एंड्रॉइड 13 मिलता है। अब देखो 14 और 15 का भाई कंपनी वादा के अपडेट के लिए, तो यहाँ पे ये चीज काफी अच्छी लगी मुझे इस फोन में। अब देखो अगर आपको भाई लॉन्ग टर्म अगर एक से दो साल चलाना है इस फोन को अच्छे से, आपको कंटिन्यू अपडेट वगैरह मिलते रहेंगे, तो आप लोग ये फोन ले सकते हो। अब देखो कोई कंपनी ऐसा नहीं करती भाई जो आपको आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 13 दे रही हो, उसके बाद भाई 14 15 का अपडेट दे। नॉर्मली भाई कंपनी भाई आपको 12 दे देंगी, उसके बाद एक दो महीने बाद ही जैसे फोन लॉन्च हो गया एक दो महीने बाद आपको 13 दे देंगी, 14 दे देंगी, उसके बाद भाई आपको कोई अपडेट वगैरह नहीं मिलेगा। तो बेसिकली बहुत सारी कंपनियां ऐसे करते हैं, जैसे अभी रेडमी की नोट सीरीज आई है, आपको उसमें एंड्रॉइड 12 मिलता है, तो वो चीज़ आप लोग देख लेना भाई, इसमें आपको एंड्रॉइड 13 मिलता है, मतलब एक साल आप इसको ज़्यादा यूज़ कर पाओगे भाई, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। बाकी अगर बात करें इसके तीसरे चीज़ के बारे में, अब देखो यहाँ पे आपको थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हो सकता है। अब देखो अगर आपको एक ऐसा फ़ोन चाहिए जिसका भाई बेस्ट कैमरा हो, तो मैं कहूँगा भाई आप ना एक दो हज़ार और लगा के आप रेडमी की तरफ जा सकते हो, जो Redmi Note 12 Pro Plus वाला वर्जन है। अब देखो यहाँ पे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भाई इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, जहां से आप भाई वैसे तो 4K 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे बैक साइड से, लेकिन यहाँ पे आपको उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं देखने को मिलेगी जैसे कि आपको रेडमी में मिले। तो शायद ये आपके लिए एक डिसअपॉइंटमेंट हो सकता है। अगर आपको एक बेस्ट कैमरा वाला फ़ोन चाहिए तो शायद आपके लिए ये ना हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि भाई ये इसका कैमरा बेकार है, मैं कह रहा हूँ। देखो यार यहाँ पे ना अगर आप लोग नॉर्मल यूज़र हो जैसे मैं हूँ भाई, यहाँ पे अगर मेरा काम है भाई वीडियो वगैरह बनाना मोबाइल से, तो भाई मेरे लिए ये फ़ोन नहीं है, और मैं होता तो ना बाय करता अगर बेसिकली अगर कैमरा मेरा पर्सनल प्रेफरेंस होता तो। लेकिन अगर आपको भाई यहाँ पे नॉर्मल फोटो क्लिक करना, नॉर्मल कहीं आप जा रहे हो वीडियो वगैरह बनाना है, तब आपके लिए ये फ़ोन काफ़ी सही हो जाता है, क्योंकि आपको इसमें कर्व डिस्प्ले मिल रहा है और उसके हिसाब से चीज़ें मैनेज हो जाती हैं। यहाँ पे कैमरा आपको 108 मेगापिक्सल बैक साइड देखने को मिलता है और यहाँ पे 16 मेगापिक्सल फ्रंट साइड देखने को मिलता है, जो कि भाई काफ़ी सही चीज़ है। आप यहाँ से भाई ठीक ठाक फोटोज़ भी क्लिक कर पाओगे। यहाँ पे बहुत अच्छी फोटोज़ नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ एक जो प्राइस अकॉर्डिंग भाई काफ़ी सही फोटोज़ क्लिक करता है ये फ़ोन, और यहाँ पे सेल्फी भी आप मस्त मस्त क्लिक कर पाओगे, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है ज़्यादा ऑर्डिनरी। बाकी अगर आप लोग भाई चार पाँच हज़ार और ज़्यादा लगाते हो तो आपके पास इससे भी अच्छे अच्छे ऑप्शंस है अगर आपको बेस्ट कैमरा वाला फ़ोन चाहिए तो। अब देखो यार मैं ये जितनी चीज़ें आपको बता पा रहा हूँ पर्सनली ये मेरा एक्सपीरियंस है इस फ़ोन के बारे में, वो चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अब देखो अगर बात करें इसके चौथी चीज़ के बारे में, जो कि यार मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। अब देखो अगर आप लोग भाई ये फ़ोन लेते हो, देखो भाई इस फ़ोन में आपको भाई ब्रॉड बेयर वगैरह तो भर भर के मिलेंगे। ब्रॉड बेयर जिन लोगों को नहीं समझ में आया, बेसिकली भाई पहले से भाई इंस्टॉल ऐप्स होते हैं, जैसे भाई मोज, जोश, ऐसे जो भाई जिनको हम भाई कभी कभी यूज़ करते हैं, कोई यूज़ भी नहीं करता, पहले से भाई इंस्टॉल होके बहुत सारे आपको ऐप देखने को मिल जाएंगे।
वो ऐप इसमें बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे। और इस फोन में आपको ऐड वगैरह भी देखने को मिलेगा। जैसे आप अगर बजट फ़ोन अगर कभी लिए होंगे तो आप लोग देखे होंगे भाई आपको उसमें ऐड वगैरह भाई फुल स्क्रीन में आ जाता है। कभी-कभी आप कुछ सर्च कर रहे हो तो आपको भाई बेफोकट में आपको ऐड दिखाने लगता है कहीं पर भी, वहाँ पे ये चीज़ है इस फ़ोन में। बाकी देखो यार आजकल के बजट फ़ोन भाई कंपनियां क्या करती है भाई, उनको भी पैसा कमाना होता है, तो भाई वो कंपनियों से भाई जो ऐप वाली कंपनी होती है उनसे पैसे लेते हैं, फिर वो अपने MOBILE PHONE में पहले से इंस्टॉल ऐप दे देती हैं। तो भाई बजट फ़ोन में आज के टाइम पे होता है, जो कि भाई मैं इसके बिल्कुल खिलाफ नहीं हूँ, ये होता है, चलो ठीक है भाई कंपनी की ये सही है, लेकिन अगर ये ना होता तो भाई ये ज़्यादा अच्छा बेटर ऑप्शन हो सकता था। तो यार आप लोग देख लें भाई आपको क्या पसंद है। अब देखो अगर आप लोग भाई इतना कंप्रोमाइज़ कर सकते हो कि आप ऐड वगैरह झेल सकते हो तो आप ले सकते हो। वैसे देखो यार अगर आप लोग ब्लॉक करना चाहो कि ऐड वगैरह ना दिखे तो यूट्यूब पे आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी जहां से आप देख के ऐड ब्लॉक भी कर सकते हो, फिर आपको ऐड वगैरह ना दिखेगी। तो ये थोड़ा भाई एक्स्ट्रा काम हो जाएगा, तो वो चीज़ आप लोग अपने से अगर कर पाओ तो आप कर लेना, तो ऐड भी आपको नहीं दिखेगी, तो वो चीज़ है। बाकी यार यही कुछ चीज़ें थी जो कि आपको बताना था। अब आप लोग डिसाइड करना भाई आप लोग ये फ़ोन लोगे कि नहीं लोगे। अब देखो यार सब मैं आपको डार्क साइड और जो मेरा प्रेफरेंस व्यू था वो मैं आपके साथ शेयर किया इस वीडियो में। अब आप लोग भाई इतना समझदार हो कि आपको क्या चाहिए, आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कि ये वाला फ़ोन आपको लेना है कि नहीं लेना है। अब देखो अगर आप लोग मेरी मानो तो भाई आप ले सकते हो, कोई वैसी दिक्कत नहीं भाई, पच्चीस हज़ार के अंदर भाई मस्त एक्सपीरियंस भाई ये फ़ोन देता है। बाकी भाई ऐड वगैरह वही सब चीज़ें हैं जो कि आपको थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट कर सकती है, वो चीज़ आप लोग अपने हिसाब से देख लेना। बाकी देखो यार पहले जब शुरू शुरू में ये फ़ोन आया था तो भाई इनमें बहुत गलत गलत सजेशन दे रहे थे भाई, यहाँ पे सीधा एडल्ट ऐप्स भाई प्रमोट कर रहा था, ये ऐड वगैरह दिखा रहा था। लेकिन अभी भाई realme वालों ने इस पर सुधार किया है, तो अभी आपको वैसे नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर भी ऐड आपको देखने को मिलेंगे, तो वो चीज़ है अभी। बाकी यार आपकी क्या राय है इस फ़ोन के बारे में, आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। और देखो यार ये छोटी सी वीडियो थी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो आप इस वीडियो को भाई लाइक से सब्सक्राइब कर देना, और हम मिलते हैं आपको फिर ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।